प्रिय छात्रों नमस्कार, स्वागत है आप सबका इस video में। आज हम आपको बताने वाले हैं pratibha parv mulyankan worksheet 2021-22 प्रोजेक्ट कार्य जो आपका पर्यावरण अध्ययन का है कक्षा 5 के छात्रों का। तो खंड बा का संपूर्ण solution आपको is video में मिलने वाला है। यदि आपने खंड आ का solution नहीं देखा है तो आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सभी विषयों के संपूर्ण विषयों के एक एक करके सभी प्रश्नों के उत्तर आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। वहाँ पे आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, सभी विषयों के वहाँ पे उपलब्ध हैं। तो सबसे पहले आपको worksheet में क्या करना है, यहाँ पे अपना नाम लिख देना है, यहाँ पिताजी का नाम, यहाँ विद्यालय का नाम, यहाँ पे आपको अपनी कक्षा 5 डाल देनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे महत्वपूर्ण निर्देश कुछ दिए गए हैं, इन्हें आप अच्छी तरीके से रीड कर सकते हैं, अच्छे से पढ़ लीजिएगा इन्हें। आगे हम देखते हैं, यहाँ से worksheet का कार्य प्रारंभ करिए। तो यहाँ पे खंड बा आपको दिया गया है, खंड बा के आंसर हम देखने वाले हैं। खंड आ का यदि आप देखना चाहते हैं तो चैनल को विजिट जरूर कीजिए। और सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि नीचे आपको लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसे आप जा कर के दबा दीजिए ताकि अगले विषय का जो सभी प्रश्नों का उत्तर है वो आपको सबसे पहले मिल चुके, मिल सके। तो आप उसे ज़रूर दबा दीजिएगा, सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कीजिएगा। देश की कोई दो ऐतिहासिक इमारतों के चित्र चिपकाइए एवं उनके बारे में दी गई तालिका में जानकारी लिखिए। तो चित्र आप चिपका सकते हैं यदि आपके पास है। तो मैंने यहाँ पे चित्र बना दिया है, कुछ सही से नहीं बना है लेकिन चित्र इस प्रकार से बना दिया है। लाल किला पुरानी दिल्ली में स्थित है, वह लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। आगे देख लेते हैं हम अगली इमारत का, यहाँ पे जो फेमस इमारत है हमारे देश की ताजमहल, तो उसका चित्र यहाँ पे दिया गया है। ताजमहल आगरा में स्थित है, जो संगम, संगमरमर के पत्थरों से बना हुआ है। ये मुगल बादशाह शाहजहां ने बनवाया था। अगला क्वेश्चन है बी नंबर का, अतीत से लेकर वर्तमान तक भवन निर्माण में क्या अंतर आया है। तो यहाँ पे आंसर दिया गया है, अतीत में भवन निर्माण में पत्थरों का उपयोग किया जाता था, परंतु अब ईंटों का उपयोग किया जाता है। पहले दरवाजे बड़े बनाए जाते थे, परंतु अब पहले की अपेक्षा दरवाजे छोटे बनाए जाते हैं। इस प्रकार से आप इसका आंसर लिख देंगे। और देखिए अगला क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी है आपका, इन इमारतों के चित्र को देखकर इनके अंदर का नक्शा अपनी कल्पना के आधार पर बताइए। तो इन इमारतों के अंदर जो, जो हैं संग्रहालय है, जैसे रंग महल है, दीवान ए आजम, दीवान ए खास जैसी सुंदर रचनाएं इनमें अंदर बनी हुई हैं, तो आप उसे लिख देंगे। क्वेश्चन नंबर 2 है, अपने आसपास के जल के स्रोतों से पानी इकट्ठा करके नीचे दी गई टेबल में उस स्रोतों के नाम लिखिए, उनके बारे में जानकारी दीजिए। तो पानी का स्रोत सबसे पहला हमारे यहाँ पे हैंडपंप लिख दिया मैंने, और कुआं। तो पानी का यहाँ पर रंग कैसा हो जाएगा, नीला यहाँ पे दिया गया है। क्या पानी पीने योग्य है? तो ये इनका पानी पीने योग्य है, हैंडपंप और कुआं दोनों का। तो यहाँ पानी मीठा है इन दोनों का, धरती से इसमें पानी आया है। अब हम आगे और भी संपूर्ण सारणी भर लेते हैं। अब हम तालाब थर्ड नंबर पर लिख देंगे, फिर झरना और नदी, इनका पानी पीने लायक नहीं है क्योंकि यहाँ कचरा रहता है पानी में, हरा नीला सा पानी है तालाब का, झरने का नीला और नदी का भी नीला सा है। ये कम मीठा होता है, पूरा अच्छी तरीके से मीठा नहीं है। आसमानी बारिश से तालाब भर जाता है और नदियों से और झरनों, झील आदि से और बारिश से नदियाँ भर जाती हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे लिख देंगे कि उनमें पानी कहाँ से आया। जिन स्रोतों का पानी पीने लायक नहीं था उसका कारण क्या हो सकता है? तो जिन स्रोतों का पानी पीने लायक नहीं था तो वहाँ पे उनमें उस पानी में घुलित लवण यानी कि गंदगी फैली हो सकती है, कचरा हो सकता है, निलंबित कण, सूक्ष्म जीवाणु एवं अन्य गंदगी के कारण कई जल स्रोतों का पानी पीने लायक नहीं रह जाता है, खराब हो जाता है। और पीने लायक पानी कैसा होता है? पीने योग्य पानी में किसी भी प्रकार का कोई भी लवण घुला नहीं रहना चाहिए, वही पीने योग्य पानी होता है, उसे आप इस प्रकार लिख देंगे। अगले वाले का आप लिखेंगे, अगर गलती से गंदा पानी पी लिया जाए तो क्या होगा? अगर गलती से गंदा पानी पी लिया जाए तो हम बीमार भी पड़ सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर लिख देंगे, यहाँ तक इसका आंसर हो जाता है। आगे हम देख लेते हैं, डी नंबर का क्वेश्चन है आपका, जिन स्रोतों का पानी गंदा था उसके पानी के गंदा होने का कारण क्या हो सकता है? तो जिन स्रोतों का पानी गंदा था उसके गंदा होने का कारण नालियों का बहित मल एवं उसमें उपस्थित जीवाणु व निलंबित कण तथा लवण हो सकते हैं। तो यहाँ पे ई नंबर का क्वेश्चन है, गंदे पानी को पीने लायक कैसे बनाया जा सकता है? तो उबाल करके हम उसे पीने लायक बना सकते हैं एवं वाटर फिल्टर लगा करके उसे पीने लायक बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे हमारी संपूर्ण वर्कशीट का खंड बा का solution हो चुका है। यदि आपको खंड आ का solution देखना है तो आप जाकर के चैनल पर विजिट कर सकते हैं। तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं अगले video में।